Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, uh, one of the most awaited exams मैं कहूँगा इसको, और गलत नहीं होगा कि uh, अगर हम इसको one of the most awaited exams बोले, काफ़ी टाइम से बच्चे इस एग्जाम का वेट कर रहे थे। तो नोटिफिकेशन आ, आ चुका है ऑफिशियल। वैसे तो तीन चार दिन पहले न्यूज़पेपर के अंदर ऐड आ गया था, बट I was waiting कि एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाए, डिटेल्ड नोटिफिकेशन आ जाए, तब हम इसको डिटेल में अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो नोटिफिकेशन आ चुका है और पेपर की एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है। कौन सा एग्जाम है आप जानते हो, आपका UPSC EPFO AO/EO जो आपका अकाउंट्स ऑफिसर और एनफोर्समेंट ऑफिसर वाला है, ये अभी पिछले साल होकर के हटा है, 2021 में हुआ था। इसके अंदर सीट्स निकली हैं टोटल, काफी अच्छी सीट्स हैं, 418 वैकेंसीज हैं, 418 वैकेंसीज इसके अंदर निकली हैं। सारी डिटेल डिस्कस करेंगे इस नोटिफिकेशन के अंदर, इसको ध्यान से देखिएगा। अनरिजर्व्ड सीट्स जो है वो 204 है, SC 57, ST 28, OBC 78, EWS 51 and person with disability का जो है वो 25 सीट्स यहाँ पर आपके पास अवेलेबल है। ठीक है, तो अच्छी सीट्स है, अच्छा यहाँ पर स्कोप बन सकता है आपकी एम्प्लॉयमेंट का। पोस्ट जो है EPFO AO/EO की, ये ग्रुप बी के अंदर आती है, परमानेंट पोस्ट होती है और लेवल 8 के अंदर आप पे स्केल में आओगे। 30 इयर्स की एज तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपकी एज 30 क्रॉस कर चुके हो तो आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल नहीं हो। हाँ, अगर आप 30 साल से छोटी आपकी उम्र है तो definitely you can apply this, apply for this. और जो एज कैलकुलेट होगी वो बेसिकली फर्स्ट जैन 2023, तो 1 जनवरी 2023 तक आपकी उम्र 30 साल से कम होनी चाहिए। ओके, और क्वालिफिकेशन इसके लिए जो चाहिए, क्वालिफिकेशन आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, किसी भी फील्ड के अंदर आपके पास ग्रेजुएशन है, कोई ऐसा नहीं है कि अकाउंट्स वाले चाहिए या इंजीनियरिंग वाले चाहिए या लॉ वाले चाहिए, किसी भी फील्ड के अंदर है तो आप इसमें अप्लाई इसके लिए कर सकते हो। जो लास्ट ईयर के अंदर कैंडिडेट्स हैं, रिजल्ट अवेट कर रहे हैं या रिजल्ट आ चुका है, डिग्री अवेट कर रहे हैं, वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो भी बेसिकली ग्रेजुएट्स हैं वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी हमारे पास जो वैकेंसी है वो है आपके apfc की assistant provident fund commissioner, again EPFO के अंदर ही यह है और 159 वैकेंसीज इसके अंदर रहेंगी, जिसमें अनरिजर्व्ड की होंगी 68, EWS 16, OBC 38, ST 12, SC 25 and person with disabilities का आपकी 8 वैकेंसीज इसके अंदर रहेंगी। तो ये भी अच्छी खासी वैकेंसीज है। अच्छा, एक बच्चे बड़े टाइम से कंफ्यूज हो रहे थे 3-4 दिन से कि सर ये UPSC, EPFO, AO/EO की और apfc की नोटिफिकेशन इकट्ठी निकल रही है, तो क्या ये पेपर हम दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं? तो बिल्कुल आप दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हो, आप AO/EO के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, आप apfc के लिए भी अप्लाई कर सकते हो।
ये जो दोनों एग्जाम्स है ना, इसके अलग अलग होने हैं। जो रिटन टेस्ट होना है ना, वो UPSC AO EO का अलग होगा, apfc के लिए अलग एग्जाम होगा। इन्होंने एक नोटिफिकेशन में निकाल दिया, तो आप अप्लाई भी अलग अलग कर सकते हो। अगर आप चाहो कि सिर्फ AOEO के लिए अप्लाई करना है तो आप सिर्फ उसके लिए अप्लाई करो, आप चाहो तो सिर्फ apfc के लिए अप्लाई करो, या आप दोनों के लिए अप्लाई करो, वो आपकी मर्जी है। apfc में डिफरेंस क्या है, जो AOEO है वो ग्रुप बी है, apfc आपको ग्रुप ए में ले जाता है और आपका पे लेवल भी जो है सीधा 10 से शुरू होगा। इसके अंदर आप 35 इयर्स की एज तक अप्लाई कर सकते हो, तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन, इसके अंदर आपको अगेन डिग्री चाहिए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। डिजायरेबल है कि डिप्लोमा हो कंपनी लॉ, लेबर लॉ या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, बट कंपलसरी नहीं है। तो अगर आपके पास डिग्री है तो definitely you can apply for apfc as well. Alright, चलिए अब आगे चलते हैं। अब इस एग्जाम की जो फिलअप शुरू हो रहा है वो आज 12 बजे से शुरू हो चुका है, दोपहर 12 बजे से, और ये चलेगा आपका 17 मार्च 2023 के 6 बजे तक। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, अभी हाल ही में 20 फरवरी को यूपीएससी में जो सिविल सर्विसेज की फॉर्म फिलअप है वो लास्ट डेट थी, 20 या 21 फेब लास्ट डेट थी, I think 21 Feb last date थी। तो ऐसे ही 6 बजे जो है फॉर्म बंद होना था। अब यूपीएससी के अंदर एक नया सिस्टम आया। पहले तो क्या होता था, फॉर्म भर दो जाकर के सीधा अप्लाई करो और वो एक फॉर्म सा आता था, वो भर दो और करो। अब यूपीएससी ने एक सिस्टम शुरू किया जिसको बोलते हैं वन टाइम रजिस्ट्रेशन, OTR। ये आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होता है यूपीएससी के लिए। उसमें आप अपनी बेसिक डिटेल्स वगैरह सब डालते हो, फोटो वोटो सब अपलोड करते हो, तो वो वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको करवाता है। ये हो क्या रहा था, अब कई बच्चों ने ना 21 तारीख को 6 बजे फॉर्म बंद होना है तो 3-4 बजे भरना शुरू किया फॉर्म, वो वन टाइम रजिस्ट्रेशन ही नहीं हो रहा था, ओटीपी नहीं आ रहा था। वन टाइम रजिस्ट्रेशन के टाइम पे ना वो आपसे आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी मांगेगा, और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों के ऊपर ओटीपी आएगा अलग अलग, वो आपको फिल करना होगा, तब जाके आपकी रजिस्ट्रेशन होएगी। हुआ क्या, ओटीपी नहीं आ रहा था बच्चों के पास, फोन करे यूपीएससी को, मेल करे, कोई जवाब नहीं। ठीक है, अल्टीमेटली बहुत से बच्चों का ऐसा हुआ कि वो 6 बजे तक फॉर्म ही नहीं फिलअप हुआ। अगले दिन यूपीएससी को फोन किया बच्चों ने कि सर हाँ, वेबसाइट नहीं चल रही थी या ओटीपी नहीं आ रहा था। यूपीएससी ने कहा जी हमारे हाथ खड़े हैं, हम डेट एक्सटेंड नहीं करेंगे, अगले साल पेपर भरना। तो बेटा ये यूपीएससी का सिस्टम यही है। यूपीएससी ने पहले ही डाल दिया था कि भाई लास्ट डे के ऊपर डिपेंडेंट मत रहना, फॉर्म अपना टाइम से फिलअप कर लेना। ठीक है, तो अल्टीमेटली ये स्टेट वगैरह के जो पेपर होते हैं ना या और ऑर्गेनाइजेशंस, वो फिर डेट एक्सटेंड कर देती हैं कि हाँ चलो डेट एक्सटेंड कर दे। यूपीएससी डेट एक्सटेंड नहीं करेगा। उस दिन 21 तारीख को इनकी वेबसाइट पे पूरा टाइम ही आ रहा था, website is too busy, please try again later. बहुत देर तक वेबसाइट नहीं चली, बच्चों की भी गलती नहीं थी 21 तारीख को, बट उन्होंने कहा कि नहीं हम डेट एक्सटेंड नहीं करेंगे। तो इसको बहुत सीरियसली ले लेना।
पेपर अगर देना ही है तो वो चाहे आज भरा हो, चाहे कल भरा हो, चाहे सत्रह तारीख को भरा हो, ठीक है, तो उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इस पेपर की फीस कितनी है? अच्छा, कई बच्चे सोचते हैं कि सर अभी हम प्लान कर रहे हैं। वैसे तो बहुत गलत चीज होती है ये, जो अभी भी प्लान कर रहा है वो मतलब तैयारी उसकी कुछ भी शुरू नहीं की है, उसने सोचा ही नहीं था इस पेपर के बारे में। बट स्टिल अगर आप अभी भी इसको प्लान कर रहे हो तो भी पच्चीस रुपए है सिर्फ फीस इसकी, ठीक है। और महिलाओं के लिए या रिजर्व कैटेगरी के लिए तो पच्चीस रुपए भी नहीं है। एक एग्जाम की फीस पच्चीस रुपए है, AOEO की भी पच्चीस है, apfc की भी पच्चीस है, और अगर आप दोनों भरोगे तो पच्चीस प्लस पच्चीस पचास हो जाएगी। तो पचास रुपए आप बहुत इजीली अफोर्ड कर सकते हो। अगर आपका पांच दिन बाद ये मूड बनता भी है कि नहीं यार मेरे को पेपर नहीं देना है, तब आपके पचास रुपए का ही नुकसान होगा। लेकिन हाँ, अगर आप इसी चक्कर में रहे और आपने फॉर्म ना भरा तो आपका ज्यादा नुकसान होगा, क्योंकि आप फिर पेपर ही नहीं दे पाओगे, ठीक है। तो इस चीज को बहुत सीरियसली लीजिएगा। एज लिमिट में कुछ रिलैक्सेशन है। एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए पांच साल की है, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए तीन साल की है, और अगर EPFO का कोई एम्प्लॉय है तो उसके लिए भी पांच साल की है, एक्स सर्विसमैन के लिए भी पांच साल की है, ठीक है। तो वो आप देख लीजिएगा। अगर आपकी नौकरी लग जाती है तो दो साल के लिए आप प्रोबेशन पे रहोगे, उसके बाद आपकी जॉब परमानेंट होगी। एग्जाम कैसे होगा, क्या आप जो सिलेक्शन मैकेनिज्म है, एक आपका पेपर होगा जिसको रिक्रूटमेंट टेस्ट बोलते हैं, ये एमसीक्यू टाइप होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, और इसमें जो बच्चे सिलेक्ट होंगे उनका फिर इंटरव्यू लिया जाएगा। और ये प्रोसेस सेम है एनफोर्समेंट ऑफिसर, अकाउंट्स ऑफिसर के लिए भी और apfc के लिए भी। दोनों टेस्ट अलग-अलग होंगे। ये बिल्कुल भी कंफ्यूजन में मत रहिएगा कि ये एक साथ नोटिफिकेशन निकली है तो एक ही पेपर है, नहीं, दोनों का पेपर अलग-अलग रहेगा, ठीक है। एंड अभी डेट ऑफ एग्जामिनेशन यूपीएससी ने फाइनल नहीं किया है। यूपीएससी क्या कह रहा है कि डेट ऑफ एग्जामिनेशन हम बाद में बताएंगे, अभी आपने सिर्फ फॉर्म भरना है। अब आ जाते हैं जो स्कीम है या सिलेबस है उसको डिस्कस करते हैं। अलग-अलग है, ईओ एओ का पहले डिस्कस करेंगे। तो ईओ एओ के अंदर आपका दो, दो घंटे का पेपर होगा, जो रिक्रूटमेंट टेस्ट है, ठीक है, दो घंटे का पेपर होगा, इसके अंदर अराउंड हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे जो मैं आपको एस्टिमेट बता रहा हूँ। तीन सौ मार्क्स का पेपर होगा, ठीक है। या तो ये वाला मैकेनिज्म रहेगा, या हो सकता है कि सौ क्वेश्चन हो दो सौ मार्क्स का हो जाए, या एक सौ बीस क्वेश्चन भी हो सकते हैं। वो डिपेंड करेगा कि ये एक सौ बीस वाला होगा या सौ वाला होगा। ये स्कीम यूपीएससी दोबारा बताएगा, क्योंकि इन्होंने लास्ट दो बार जब एग्जाम लिया है ना तो इन्होंने चेंजेस किए हैं उसके अंदर, ठीक है, उसके अंदर इन्होंने मैकेनिज्म जो है शिफ्ट किया है। Alright, okay, question objective type होंगे, एमसीक्यू हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर रहेंगे, और हर गलत जवाब के लिए आपको पेनल्टी भी लगेगी जो वन थर्ड होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर दो नंबर का क्वेश्चन है तो वन थर्ड कितना हो जाता है, पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है। तो तुक्केबाजी वाला स्कोप यहां पर नहीं होता।
सिलेबस ईओएओ का क्या है, जनरल इंग्लिश पिछली बार वाला ही है, सेम है सिलेबस। जनरल इंग्लिश है, ठीक है, उसमें आपके, अ, सिनोनिम, एंटोनिम, कॉम्प्रिहेंशन टाइप वाले क्वेश्चन होते हैं, अराउंड 20 क्वेश्चन रहते हैं। Indian Freedom Struggle आ जाता है, बेसिकली ये जो हम पढ़ते हैं वो आपका मॉडर्न इंडिया आ जाता है, एंड स्पेसिफिकली हम इसके अंदर जो बच्चों को, अ, अ, फोकस इसके ऊपर हम करते हैं कि आप इसमें, अ, जो अपना टारगेट रखें वो रखें after the revolt of 1857 mainly. लेकिन यूपीएससी ने पुराने क्वेश्चंस भी पूछे हुए हैं इसमें, इनफैक्ट उन्होंने तो मुगलों के टाइम के भी क्वेश्चन पूछे हुए हैं, अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर्स देखोगे तो वो एक थोड़ी सी गाइडेंस के साथ आपको यहाँ पर हम कवर करा सकते हैं। Current events and development issues काफी इंपॉर्टेंट है। Indian polity and economy, general accounting principles, industrial relations and labour law, ये दो कंपोनेंट तो पूरी तरह से मेरे ऊपर छोड़ दो आप। मेरा अगर आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो industrial relations and labour law के पहले सारे लेक्चर डले हुए हैं, नई प्लेलिस्ट के ऊपर भी हम काम कर रहे हैं। General Accounting Principles की भी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, इसके अंदर भी और लेक्चर्स डालेंगे, ठीक है। उसके अलावा Social Security इन, इन, इन इंडिया के ऊपर भी काम कर रहे हैं, उसकी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है और उसके लेक्चर्स भी अभी डल रहे हैं। General Science and computer knowledge applications भी हम कवर करवा रहे हैं। Mental ability and quantitative aptitude, तो ये आपके टॉपिक्स हैं जो आपको अच्छे से कवर करने हैं। जो सिलेक्शन की वेटेज है वो 75 रेशियो 25 है, यानी कि जो आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी उसमें 75% वेटेज आपके रिक्रूटमेंट टेस्ट की है और 25% वेटेज इंटरव्यू की है। कई बार बंदा कहता, बच्चा कहता है यार मेरे को तो बस पेपर पास करना है, उसके बाद इंटरव्यू में मैं अच्छा कर लूंगा, तो वो आपकी एक गलत अप्रोच होगी, क्योंकि आपका इंटरव्यू में फिर, अ, क्योंकि सिर्फ 25% वेटेज ही है, पेपर के नंबर जुड़ने हैं, तो जब पेपर के नंबर जुड़ने हैं तो पेपर के अंदर जितना अच्छा हो सके उतना आपको अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा, नहीं तो it will create a problem for you. तो पेपर के अंदर स्कोर मैक्सिमाइजेशन के अंदर जाना पड़ेगा बेटा, क्योंकि अगर आप स्कोर मैक्सिमाइजेशन के अंदर नहीं गए तो हो सकता है कि आपका रिटन टेस्ट क्लियर हो जाए, लेकिन फिर जब फाइनल रिजल्ट आएगा उसमें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। ऑलराइट, उसके बाद जी असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर पे आ जाओ। सिलेक्शन प्रोसेस सेम है, रिटन टेस्ट होगा, अ, 2 घंटे का, ठीक है। अगेन यहाँ पर इक्वल मार्क्स कैरी करेगा, हिंदी इंग्लिश में एमसीक्यू टाइप है, 1/3 नेगेटिव मार्किंग है। सिलेबस में देखोगे जनरल इंग्लिश सेम है, अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग इसके अंदर है, इंडस्ट्रियल रिलेशन, लेबर लॉ, ये सब आ जाएगा। इंश्योरेंस वाला कंपोनेंट अलग है जो आपके एओयू में नहीं है। Computer application, general science same है, मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स ये भी सेम है, Social Security इन इंडिया भी सेम है। इसके अंदर एक तो कल्चर एंड हेरिटेज वाला पार्ट जुड़ गया, ठीक है। उसके अलावा पॉपुलेशन डेवलपमेंट एंड ग्लोबलाइजेशन का टॉपिक है। पॉलिटी उसके अंदर भी है, एओयू के अंदर भी Indian Polity लिखा है, तो कहीं ना कहीं governance and constitution of India जो है ये सेम है। Indian Economy के बारे में एओयू में भी लिखा है, तो present trends in Indian economy ये भी ऑलमोस्ट सेम है। तो सिलेबस काफी हद तक सेम है। apfc के अंदर सिर्फ आपको कल्चर और हेरिटेज एक तो आ गया एक्स्ट्रा, उसके अलावा इंश्योरेंस का कंपोनेंट आ गया, ठीक है। बाकी आपका सारे का सारा सिलेबस जो है वो सेम रहेगा।
वेटेज इसके अंदर भी 75 रेशियो 25 की है। ये आपके बेटा रिक्रूटमेंट टेस्ट सेंटर्स हैं, जहां जहां पर आपका पेपर होगा तो आप देख लीजिएगा। अगर आपकी जहां पर भी आप रह रहे हो वो है इस लिस्ट में तो वहां पर आप उसको चूज करिएगा, नहीं तो जो भी आपका नियरेस्ट है उसको चूज कीजिएगा। ठीक है जी, ऑल राइट। और इसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है देख लेते हैं। वैसे तो मेजर इंफॉर्मेशन जो है वो हमने डिस्कस कर ली है। हाँ, एप्लीकेशन फीस ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, पच्चीस रुपए फीस है। एंड अगर आप फीमेल, एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू बी डी है तो आपको पच्चीस रुपए भी पे नहीं करने। अगर आप दोनों पेपर के लिए अप्लाई करेंगे तो पचास रुपए आपके लगेंगे। ठीक है, तो इजीली आप अफोर्ड कर सकते हो फॉर्म को। मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आज ही भर दो, ठीक है, इसमें वेट ही मत करना, आज ही इस फॉर्म को फिलअप कर दो। Okay, and along with this इतना ही दोस्तों, तो नोटिफिकेशन में तो इतना ही है। कोई डाउट होता है तो आप वो मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर या टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर। अब मैं आपको ये रिकमेंड करना चाहूंगा कि अगर आप तैयारी कर रहे हो, ठीक है, so I will recommend you कि आप कोर्स आपने किसी का भी खरीदा हुआ है, मुझे फर्क नहीं पड़ता अगर आपने किसी का कोर्स भी खरीदा हुआ है, I simply do not relate to it. आप उस कोर्स को देखो, जिसने भी कोर्स बनाया जरूर आपकी मदद करने के लिए बनाया होगा, हेल्पफुल वे में बनाया होगा। मैं आपको बस आपके लिए ये फ्री का एक रिसोर्स मटेरियल है। Okay, so you just have to go on W W W dot YouTube dot com and channel name is SEEKHSHA. Okay, so आप यूट्यूब डॉट कॉम आगे स्लैश seekhsha लिख सकते हो या यूट्यूब पे जाकर के आप सर्च कर सकते हो S double E K H S H A. तो seekhsha के ऊपर जब आप जाओगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट्स मिलेंगी जो EPFO से रिलेटेड प्लेलिस्ट हैं। जैसे अगर आप देखो यहाँ पर Free Industrial Relations Course जो भी हमने 2022 के एंड में हमने लेक्चर्स डालने शुरू किए थे। उसके अलावा there are various playlists, let let me just show them to you, जो आपकी directly industrial relations and labour law से रिलेटेड है और इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर आपकी एमसीक्यूज ऑन Indian Economy आ जाएगा। ये सब एमसीक्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर अब हम ये पिछले साल डाली, डाली थी, अब और इसके अंदर हम डालेंगे। General Science से रिलेटेड एमसीक्यूज है जो यूपीएससी के पास्ट ईयर क्वेश्चंस को ही हमने कवर अप किया है। Indian polity, Indian freedom, computer applications, okay, social security, alright. उसके बाद इसके अंदर आपको प्लेलिस्ट मिलेगी for social security in India. इसके अंदर पिछले कुछ दिनों में ही हमने चार पांच लेक्चर्स और अपडेट किए हैं, ऑलराइट। उसके बाद General Accounting Principles की पूरी प्लेलिस्ट है जो आपके अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ये पिछली बार वाली प्लेलिस्ट है industrial relations and labour law की, ये भी आप देख सकते हो और नई वाली प्लेलिस्ट भी देख सकते हो जो अभी हम डाल रहे हैं करंटली। ये पूरे डले हुए हैं 45 लेक्चर्स।
तो these are very important and these are free of cost, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं ये, आप लेक्चर आकर के देखो और एंजॉय करो। इसके अलावा हमारे एमसीक्यू Courses, MCQ Courses के लिए लिंक आपको वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उसके अलावा आप हमारी वेबसाइट के ऊपर जा सकते हो, seekhsha dot com. seekhsha dot com, अ, के ऊपर जब आप जाओगे, आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आर कोर्सेज के अंदर यहाँ पर एक ऑल कोर्सेज का आपको एरिया मिलेगा। यहाँ पर आप EPFO सिलेक्ट करें और EPFO के अंदर आपको कोर्सेज मिल जाएंगे, अ, which are basically, uh, related to your, you know, just give me a minute guys, we have to go to EPFO। Okay, so EPFO के अंदर आपको ये कोर्सेज मिल जाएंगे। जैसे हमने एमसीक्यू कोर्स बनाए हैं Industrial Relations के 500 plus MCQs, Social Security, General Accounting Principles, तो ये आप परचेज कर सकते हो। एंड ये जो एमसीक्यूज है ये काफी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आपके लिए रहेंगे। ओके, इसको अभी हम थोड़ा सा रिफर्बिश भी करेंगे करंट एग्जाम की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। ओके, सो डेफिनेटली आप इसको एक्सप्लोर जरूर कीजिएगा। ऑल राइट, एंड कोई भी डाउट हो so you can always get in touch. Now will be preparing very hard for this exam, so get ready and fill up the form today only. Take care and bye.